अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं सनम नवाज़ और आप देख रहे हैं ई science school चैनल। आज हम पढ़ेंगे नाइन्थ की बायोलॉजी का चैप्टर नंबर फोर, जो कि जिसका जो हम टॉपिक आज कवर करेंगे वो है history of the formulation of cell theory, कि किस तरह cell theory जो है वो बनी, कितने साइंटिस्ट ने जो है वो उसमें डिस्कवरीज़ की, कितने साइंटिस्ट ने मुख्तलिफ इस जो है वो एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करके जो है वो एक cell theory बनाई, कौन से साइंटिस्ट जो है वो आ, किस साइंटिस्ट के क्वेश्चन को आगे लेके उन्होंने फर्दर डिस्कवरीज़ की और किन किन मराहिल से जो है वो साइंटिस्ट गुज़रे in order to make a cell theory. ठीक है, ये हम पढ़ेंगे आज के टॉपिक में कि किस तरह cell theory जो है वो वजूद में आई और कौन से उसके जो है वो पॉइंट्स हैं। ठीक है, तो जो सबसे पहले cell theory के बारे में या नेचुरल वर्ल्ड के बारे में जिन साइंटिस्ट ने स्टडी की थी वो कौन थे? वो ग्रीक साइंटिस्ट थे। कौन थे? ग्रीक साइंटिस्ट। ठीक है, सबसे पहले जो नेचुरल वर्ल्ड के बारे में जिन साइंटिस्ट ने स्टडी की थी वो कौन थे? वो थे Aristotle. और हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ के आए हैं कि Aristotle ही थे जिनको क्या कहा जाता था? फादर ऑफ द biology. ठीक है, ये वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या कॉन्सेप्ट दिया कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं यानी कि प्लांट और एनिमल्स हैं आर समहाउ रिलेटेड। इसने एक कॉन्सेप्ट दिया था, कौन सा कॉन्सेप्ट? कि plant and animal are somehow related. इसने क्या बताया था कि ये प्लांट्स और एनिमल किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे से रिलेट करते हैं। अब वो कौन सा तरीका था, क्या किस जो है वो रीज कौन सा रीज़न है या किस तरह वो रिलेट करते हैं वो इनको नहीं पता था। इनको बस ये एक माइंड में क्वेश्चन आया कि प्लांट्स और एनिमल जो है वो समहाउ रिलेटेड, कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से ये आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं, लेकिन वो रिलेशनशिप कौन सा है वो इनको नहीं पता चल सका क्योंकि उन दिनों में ना माइक्रोस्कोप जो है वो इन्वेंट हो सकी थी। तो ये क्वेश्चन क्वेश्चन ही रह गया था काफ़ी सालों तक कि Aristotle ने इतना तो बता दिया, इन्होंने क्या रेज कर दिया, एक क्वेश्चन रेज कर दिया। ठीक है, एक क्वेश्चन रेज कर दिया माइंड में कि प्लांट और एनिमल्स आर समहाउ रिलेटेड। अब किस तरह वो रिलेट करते हैं वो ना इसको पता चल सका। ठीक है, इसने यही जो है वो बात को ख़त्म किया कि मुझे लगता है कहीं ना कहीं इन दोनों का आपस में रिलेशनशिप है। क्या रिलेशनशिप है वो Aristotle नहीं बता सके। देन 1665 में एक और साइंटिस्ट आए उन्होंने आ, कौन थे वो साइंटिस्ट? Robert Hooke थे। उन्होंने अपना बना हुआ कंपाउंड माइक्रोस्कोप यूज़ करके सिंपल कंपाउंड माइक्रोस्कोप यूज़ किया और किसको स्टडी किया? उन्होंने स्टडी किया कॉर्क स्लाइस को, ठीक है। जब कॉर्क स्लाइस को जब स्टडी किया तो क्या देखा उसमें, या उनको उसमें क्या दिखाई दिए? कंपार्टमेंट्स दिखाई दी। क्या दिखाई दी? कंपार्टमेंट्स। और वो कंपार्टमेंट्स किस तरह की थी? हेक्सागोनल शेप की कंपार्टमेंट, लाइक दिस, सी, मतलब इस तरह की कंपार्टमेंट्स उन्हें दिखाई दी हेक्सागोनल शेप में। उनको जो है वो कंपार्टमेंट्स दिखाई दी किसमें? कॉर्क स्लाइस में। और उन कंपार्टमेंट्स को इसने क्या कहा कि ये किस तरह दिखाई देती हैं? लुक्स लाइक अ हनीकॉम्ब, ठीक है। ये किस तरह दिखाई दे रही थी? Robert Hooke ने कॉर्क स्लाइस को जब माइक्रोस्कोपिकली स्टडी किया तो उसने हेक्सागोनल कंपार्टमेंट्स को देखा। उन कंपार्टमेंट्स को उसने कहा कि ये किस तरह दिखते हैं? जस्ट लाइक अ हनीकॉम्ब, यानी छत्ते की तरह दिखते थे। और उसको इसने नाम क्या दिया? सेल्यूलर, जो बाद में जाके सेल बने, ठीक है। इन्होंने इसको क्या नाम दिया? सेल का नाम दिया। अब इन्होंने जो सेल जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्या डिस्कवर किया था कॉर्क में, कॉर्क स्लाइस में इन्होंने सिर्फ और सिर्फ सेल वॉल को देखा था। उसके अंदर क्या है वो उसको कुछ भी नज़र नहीं आया। इन्होंने जस्ट क्या ऑब्जर्व किया था Robert Hooke ने, जस्ट इन कंपार्टमेंट्स में सेल वॉल को देखा था। क्यों सेल वॉल को देखा था? क्योंकि इसने जो कॉर्क स्लाइस लिया था वो डेड टिश्यूज़ थे। कौन से टिश्यूज़ थे? वो डेड टिश्यूज़ थे। दैट्स वाई उन्होंने उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या ऑब्जर्व किया? सेल वॉल को ऑब्जर्व किया। फिर हमारे पास कौन से साइंटिस्ट थे? 1617 में सर एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक आए। इन्होंने क्या किया? वो जब आए तो उन्होंने लिविंग cells को डिस्कवर किया। किसको? लिविंग cells को ऑब्जर्व किया, ठीक है। किसमें? पॉन्ड्स में, पॉन्ड्स वाटर में, ठीक है। इन्होंने पॉन्ड्स वाटर को स्टडी करते हुए क्या देखा? उसमें लिविंग cells को ऑब्जर्व किया। जबकि Robert Hooke ने जो कॉर्क का स्लाइस देखा था उसमें उन्होंने कौन से cells देखे थे? डेड cells थे, क्योंकि वो आ, आ, जो उन्होंने जस्ट सेल वॉल देखी थी, जबकि लुइन एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने जो है वो लिविंग cells की डिस्कवरी दी थी। किसमें? पॉन्ड्स वाटर में। उसके बाद 1683 में वही एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने क्या किया था? कितने सालों बाद? तेरह साल तक इन्होंने बहुत सारी जो है वो डिस्कवरीज की, बहुत सारे जो है वो एक्सपेरिमेंट्स किए, ठीक है।
और उनकी क्या की, माइक्रोस्कोपिक स्टडी की। फिर उन्होंने एक रॉयल सोसाइटी को लेटर लिखा, उसमें उन्होंने वो सारी चीज़ें बताई कि उन्होंने अपनी माइक्रोस्कोपिक स्टडी इतने साल जो उन्होंने स्टडी की उसमें जो भी इन्होंने देखा उसको उस लेटर में उसने डिस्क्राइब किया। और यहाँ से उन्होंने जो है वो मिनिएचर्स एनिमल्स को की डिस्कवरी की, वो कौन से एनिमल्स थे और उन डिस्कवरीज़ के बाद जो इन्होंने जिन एनिमल्स को डिस्कवर किया था वो कौन से थे, मिनिएचर्स एनिमल्स वो कौन से थे, प्रोटोजोआ एंड बैक्टीरिया। ठीक है, ये तो था लिविंग cells की डिस्कवरी जो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की थी। फिर एक और साइंटिस्ट आए, ठीक है, 1833 में कौन आए, रॉबर्ट ब्राउन आए। उन्होंने क्या, वो कौन थे, वो एक botanist थे। ठीक है, botanist थे तो इन्होंने किस पे स्टडी की होगी, प्लांट पे स्टडी की होगी। और प्लांट की स्टडी करते हुए इन्होंने किस चीज़ को डिस्कवर किया था, इन्होंने सेंटर ऑफ the cell को डिस्कवर किया था। किसको, सेंटर ऑफ the cell. इन्होंने सेल के सेंटर को डिस्कवर किया था और उसको उन्होंने क्या नाम दिया, न्यूक्लियस। यानी इन्होंने कहा कि सेल के सेंटर में कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जिसको उसने क्या नाम दिया, न्यूक्लियस। जबकि हमने देखा है कि Robert Hooke ने क्या बताया था, सेल वॉल के बारे में बताया था। और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता फिर एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने लिविंग सेल के बारे में बताया, लेकिन न्यूक्लियस के बारे में किसने बताया, Robert Hooke ने। उन्होंने बताया कि हर सेल में उसके सेंटर में जो चीज़ मौजूद होती है उसको उसने क्या नाम दिया, he named is nucleus. Robert Brown के पास जो नेक्स्ट साइंटिस्ट थे 1839 में वो थे Theodor Schwann. ये कौन थे, एक जर्मन botanist थे। इन्होंने क्या theory दी या इन्होंने क्या स्टेटमेंट दी कि not only plants but animals tissues are also made up of cells. जबकि रॉबर्ट ब्राउन ने प्लांट में क्या देखा था, न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। इन्होंने सेंटर में न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था। और थियोडर, Theodor Schwann ने क्या कहा था, जो कि एक botanist था, उन्होंने कहा कि सिर्फ प्लांट ही नहीं बल्कि एनिमल टिश्यूज़ भी किसके बने हुए हैं, cells के बने हुए हैं। और इन तमाम प्रीवियस स्टेटमेंट को लेके इन्होंने एक theory ऑर्गेनाइज की। वो theory दो पॉइंट्स पे मुश्तमिल थी। वो क्या थी theory कि cells are organisms and all organisms are consist of one or more cells.
Theodor Schwann ने जो theory दी थी, किसके बिना पर theory दी थी? वो प्रीवियस स्टेटमेंट को और सारी जो scientist थे उनके स्टेटमेंट को इकट्ठे लेके उन्होंने एक theory बनाई थी, जिसका पहला पॉइंट था कि तमाम ऑर्गेनिज्म जो हैं वो cell के बने हुए हैं, ठीक है। तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म किसके बने हुए हैं? Cell के। और वो क्या रखते हैं, या तो वो यूनिसेलुलर होंगे, या वो एक cell के बने हुए होंगे, या वो मोर देन वन cell के बने हुए होंगे। जो नेक्स्ट पॉइंट था Schwann की theory का, वो क्या था? Cell is the basic structural unit of life, कि cell जो है वो यही cell है जो आगे जाके स्ट्रक्चर बनाएगा, that is tissue and then organ then system, इसी से आगे जाके क्या बनेगी?
नेक्स्ट scientist थे
लाइफ। 1840 में वो थे अल्ब्रेक्ट वॉन रोइलिक। इन्होंने क्या किया था, देखें वक्फन फ़वक्फन बहुत सारे पीरियड गुजरने के साथ साथ theory में जो है वो डेवलपमेंट आ रही है, मुख्तलिफ स्टेटमेंट आ रही हैं, उसको लेके फिर दूसरा scientist जो है वो पिछली स्टेटमेंट को लेके आगे चलता आ रहा है और न्यू जो है वो theory बन रही है, ठीक है। 1840 में जो अल्ब्रेक्ट वॉन रोइलिक थे, उन्होंने क्या कॉन्सेप्ट दिया था? उनके जहन में एक क्वेश्चन था कि how life life arise, life arise कैसे होती है, ठीक है। तो आपको पता है कि स्पर्म्स और एग जब फ्यूज़ होते हैं फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस से तो जाइगोट बनता है। तो ये जहन में था इसके, इन्होंने कहा तो ये फिर स्पर्म्स जो एग है ना वो भी क्या है, these are also cells. मतलब इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया, अल्ब्रेक्ट वॉन रोइलिक ने क्या कॉन्सेप्ट दिया कि स्पर्म्स और एग्स जो हैं वो भी क्या हैं, वो भी मेड अप ऑफ cells. उसी cell से फिर आगे जाके जाइगोट then life arise होती है, ठीक है। तो इसका ये कॉन्सेप्ट था कि स्पर्म्स और जो एग्स हैं वो भी क्या हैं, cell के ही बने हुए होते हैं। फिर इसके बाद 1845 में एक और scientist आए कॉल्ड हेनरिच ब्राउन। इनका क्या कॉन्सेप्ट था, इन्होंने क्या किया था, रीवर्क किया था, दोबारा काम करना शुरू किया किस पे, cell theory पे। और इस काम करके करके इन्होंने जो स्टेटमेंट दी मुख्तलिफ स्टेजेस के बाद, वो क्या दी कि cell is the cell is the basic unit of life, ठीक है। कार्ल हेनरिच ब्राउन ने क्या स्टेटमेंट दी, उन्होंने दोबारा उसी cell theory पे काम करते जो हमें Schwann से मिली थी, Theodor Schwann ने दो स्टेटमेंट दी थी। उसके बाद इन्होंने क्या काम किया और क्या स्टेटमेंट दी कि cell is the basic unit of life. Next जो scientist थे जिन्होंने third part of the cell theory, देखे दो स्टेटमेंट आ चुकी, किसने दी थी, थियोडर जो Schwann थे उन्होंने दो स्टेटमेंट दे दी cell theory की। जो third part of the cell theory था वो किसने दिया था, 1855 में Rudolf Virchow ने दिया था। ये कौन थे, ये जो है वो फिजियोलॉजिस्ट थे, फिजिशियन थे और पैथोलॉजिस्ट थे। ठीक है, इन्होंने क्या कॉन्सेप्ट दिया? इन्होंने कहा, सर Rudolf Virchow ने कहा कि cell is not a de novo. ठीक है, cell is not a de novo. इसका मतलब क्या है? डिनोवो क्या है कि सेल जो है वो, डिनोवो का मतलब क्या है कि नॉन सेलुलर से अराइज होना, arise from, from non cellular structures, यानी ऐसी चीज़ें जो नॉन सेलुलर से अराइज हों। तो इनका क्या कॉन्सेप्ट था? Cell is not a de novo. ठीक है, यानी cells जो है वो, अ, नॉन सेलुलर पार्ट से अराइज नहीं होता, बल्कि किससे अराइज होता है? cells जो है वो अराइज होते हैं फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग cells. ठीक है, जो पहले से लाइफ या सेल मौजूद होंगे वही सेल डिवाइड होके क्या देंगे? cells देंगे, यानी कि लाइफ अराइज फ्रॉम लाइफ। इसका क्या कॉन्सेप्ट था कि ज़िंदगी ज़िंदगी से ही वजूद में आती है। लाइफ क्या है, सेल क्या है, basic unit of life है। तो इसका मतलब है, इसका ये कॉन्सेप्ट था कि सेल जो है वो अराइज होते हैं फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग cells, यानी जो पहले से वजूद में या मौजूद हैं सेल, उन्हीं से जो है वो ये cells अराइज होंगे। डिनोवो नहीं है, नॉन सेलुलर स्ट्रक्चर से सेल अराइज नहीं होंगे। ठीक है, और लास्ट में जो है वो 1862 में जो लास्ट साइंटिस्ट थे cell theory में जिनका कंट्रीब्यूशन था वो थे सर लुइस पास्चर। इन्होंने फिर Rudolf Virchow की स्टेटमेंट को एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया। किस तौर पे? एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया कि वाकई cell arise from pre existing cells, यानी cells प्री एग्जिस्ट किए हुए हैं, जो सेल पहले से मौजूद है उन्हीं से अराइज होता है या नहीं। So it is, it was proved by Louis Pasteur in 1862। ये थी formulationofcelltheory के किस तरह कितने साइंटिस्ट की कंट्रीब्यूशन के बाद जाके एक थियरी, cell theory बनी है जो हमारे सामने है। ठीक है, तो इतने साइंटिस्ट ने उसमें कंट्रीब्यूशन किया था, फिर जाके ये, अ, cell theory के पॉस्टुलेट्स बने। ये था हमारा आज का लेक्चर। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे main postulates of the cell theory. अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट्स भी दें ताकि मैं अपने लेक्चर्स को इम्प्रूव कर सकूं। थैंक्स।